हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ten new words. And if you are, you are preparing any government exam like ssc cgl, cgl and chsl, mts, cds, all these words will helpful for those. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वर्ड है अंडरपिन। अंडरपिन का मतलब होता है प्रोत्साहित करना, प्रमोट करना, प्रोत्साहित करना, प्रोत्साहित करना। सिनोनिम्स होता है इसका नर्चर एंड इनकरेज, एंटोनिम्स होता है हिंडर। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। और नेक्स्ट वर्ड है एग्जेसरबेट। एग्जेसरबेट का मतलब होता है ख़राब कर देना, बेकार कर देना। और ये पार्ट ऑफ स्पीच में बात करें तो ये वर्ब होता है, तो यहाँ पे इसका मतलब होता है बेकार कर देना या ख़राब कर देना। इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा ख़राब कर देना, ख़राब करना। सिनोनिम्स होता है इसका वर्सन एंड इनफ्लेम, एंटोनिम्स होता है इसका काम। काम का मतलब होता है शांत। एंड चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कैटास्ट्रोफ। नेक्स्ट वर्ड है कैटास्ट्रोफ। पार्ट ऑफ स्पीच में होता है, ये नाउन होता है और इसका मीनिंग होता है डिजास्टर। डिजास्टर मतलब आपदा। अब आपदा कई तरह से हो सकती है, बाढ़ हो सकती है या तूफान हो सकता है, कोई भी आपदा हो सकती है। सिनोनिम्स होता है कैलमिटी एंड कैटाक्लिज्म, एंटोनिम्स होता है साल्वेशन। उम्मीद करता हूँ ये सारे वर्ड आपको समझ में आ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है माउंट। और माउंट का मतलब होता है इंक्रीज, मतलब बढ़ना। All these words are also improve your communication skill and writing skill. और सिनोनिम्स होता है इसकी ग्रो एंड राइज, एंटोनिम्स होता है डिक्रीज। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वर्ड है मार्जिनल। मार्जिनल एडजेक्टिव होता है, मीनिंग होता है स्लाइट। स्लाइट मतलब थोड़ा, स्मॉल, टीनी सिनोनिम्स हो जाएंगे एंड एंटोनिम्स हो जाएगा वास्ट। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फॉर्मिडेबल। फॉर्मिडेबल का मतलब होता है डरावना, और ये एडजेक्टिव होता है और नहीं होता है इंटिमिडेटिंग एंड सिनोनिम्स होता है फार फॉरबिडिंग एंड डिडाउटेबल और एंटोनिम्स होता है कंफर्टिंग। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है नेक्स्ट वर्ड है आपका अबोलिश। अबोलिश क्या है? अबोलिश वर्ब है, मीनिंग होता है पुट एंड इनटू, मतलब क्या होता है? समाप्त करना, फिनिश करना या समाप्त करना। सिनोनिम्स होता है do away with and get rid of, antonyms होता है रिटेन। तो आप लोग नोट्स बनाते रहिए और लेक्चर को अंत तक देखते रहिए। चलिए नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एडल्ट्रेट। और एडल्ट्रेट का मतलब होता है मिलावट करना, डिग्रेड। तो यहाँ पे हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा मिलावट करना, मिलावट करना। सिनोनिम्स हो जाएगा इसका डिस, डिबेस एंड स्पॉइल, एंटोनिम्स हो जाएगा रिफाइन। चलिए सेकंड लास्ट वर्ड है आपका कॉन्सिक्वेंशियल। इसका मतलब होता है नतीजा, रिजल्टिंग, नतीजा, नतीजा होता है, इसका मतलब होता है। एंड, uh, सिनोनिम्स होता है रिजल्टिंग एंड इंसुइंग, एंटोनिम्स होता है कैजुअल एंड अनरिलेटेड। चलिए लास्ट वर्ड पे चलते हैं। लास्ट वर्ड है आपका अलायंस। अलायंस का मतलब होता है संधि, मेल जोल, मैत्री। एंड ये नाउन होता है एंड मीनिंग होता है अफिनिटी। सिनोनिम्स होता है relationship and association and antonyms होता है डिस्टेंस। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब करिए।